तकरीबन अब नतीजे आ चुके हैं और NDA सरकार बनाएगी, क्योंकि NDA को बहुमत मिल गया है, BJP बहुमत से दूर है, तो अब सहयोगियों को साथ लेकर चलना है। और सबसे बड़ा झटका अगर BJP को कहीं से लगा है तो वो उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश में 80 की 80 सीटें जीतने की बात करने वाली BJP को बड़ा झटका लगा है और इसीलिए मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के घर पर तत्काल प्रभाव से बड़ी बैठक बुला ली गई है। जी हां, इस वक्त लखनऊ से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि Yogi Adityanath ने अपने सभी बड़े मंत्रियों को अपने आवास पर बुलाया है, जिसमें डिप्टी CM केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक मौजूद हैं, इसके अलावा कैबिनेट के तमाम मंत्री भी मौजूद हैं और सभी इस बैठक में पहुंच रहे हैं। अब आगे की रणनीति तय होगी, मंथन भी होगा और दिल्ली को जवाब क्या देना है इस पर भी विचार किया जाएगा, क्योंकि सबसे ज्यादा उम्मीद अगर दिल्ली को कहीं से थी तो वो उत्तर प्रदेश की 80 सीटों पर थी। 80 सीटों में कम से कम 70 सीटें जीतने का दावा एग्जिट पोल में भी था और BJP तो 80 की 80 बात कर रही थी, लेकिन अंदर खाने BJP में बात चल रही थी कि पैंसठ से 70 हम जीत जाएंगे, लेकिन 40 सीट भी जीतना BJP के लिए उत्तर प्रदेश में मुहाल हो गया और किसी तरीके से BJP 40 के आंकड़े तक पहुंच पाई। कुछ सीटों पर अभी आगे चल रही है, उसके नतीजों का इंतजार करना होगा। लेकिन इस बीच उत्तर प्रदेश के मुखिया Yogi Adityanath ने बड़ी बैठक लखनऊ में अपने आवास पर बुला ली है और अब आगे की रणनीति तय की जाएगी। कहा यह भी जा रहा है कि केंद्र और UP सरकार के बीच जो पिछले लंबे वक्त से तनाव चल रहा था उस पर भी अब मंथन होगा कि किस तरीके से आगे अब बढ़ना है। दरअसल अब नीतीश कुमार, चंद्रबाबू नायडू का इस सरकार में बड़ा योगदान हो सकता है, क्योंकि दोनों की फैक्टर होंगे। चंद्रबाबू नायडू के पास 16 सीटें लगभग हैं और नीतीश कुमार के पास 14 सीटें हैं, मतलब 30 सीटें, और BJP के पास 240 से 245 सीटें, मतलब ये मिलाकर आप 275 पहुंच रहे हैं। और जो सहयोगी हैं, प-, 25 सहयोगी और जो हैं BJP के साथ, वो मिलाकर 10-12 सीटें, दो सौ पंचानवे के आसपास आप पहुंच रहे हैं, मतलब 300 का भी आंकड़ा BJP और NDA के लिए मुश्किल हो गया है। ऐसे में सबको साथ लेकर चलना होगा और अब यहां से अग्नि परीक्षा होगी BJP की कि किस तरीके से सरकार चलाई जाती है। और उत्तर प्रदेश के जो 40 सांसद फिलहाल जीतते हुए दिख रहे हैं BJP के, उन सबको किस तरीके से आगे लेकर चलना है, कोई छिटके ना, इसीलिए उत्तर प्रदेश के मुखिया Yogi Adityanath ने यह बड़ी बैठक बुलाई है, जिसमें डिप्टी CM केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक और तमाम मंत्री मौजूद हैं। आपको पल पल की अपडेट NMF news पर जिस तरीके से लगातार एग्जिट पोल के दिन से मिल रही है, आगे भी मिलती रहेगी। और जब तक सरकार नहीं बन जाएगी, शपथ ग्रहण नहीं हो जाएगा, तब तक आपको यहां पर तमाम सरकारें मिलती रहेंगी। और अगले 5 साल गठबंधन की सरकार कैसे चलेगी उसकी भी खबर यही मिलेगी। लेकिन अभी खबर यही है कि लखनऊ में बड़ी बैठक चल रही है। अब देखना होगा कि आगे क्या कुछ अपडेट उत्तर प्रदेश से आता है।